हाव रुफीक्स सैमसिंग जे 5 प्रो ऑटो रिस्टार्ट आफ्टर अफ्टर अपडेट प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों अगर आप सभी का तिकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों अगर आपके जो डिवाइस है उसमें आफ्टर अपडेट के बाद आपके से इस प्र अगर आपको विफ़ोब करना क्योंकि फॉलो करना क्यूंक्य दूस्त यादट होने का जो है कई सारे उसकते यहाँ पडेट के बाद है तो यह पर आपको ङ्यूंद होते हैं तो इस वीडियो के डेओ अदर देखते हैं वीडिication साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करते हुए बैल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप उनलाइन पैसा कामा ना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर उसका लिंक आपको मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग सबसे पहले क्लोज कर दीजिए क्लोज करने के बाद अपने सिम ट्रे को बाहर पर निकाल के आप अच्छे से अपना सिम कार्ट मेमरी कार्ट जो भी आपने एट क्या हुआ है उनको अच्छे से आप रिप्लेस कीजिए और इंसर्ट कर दीजिए ठीक है उसके बार मोबाइल दुivasार से क्रेड होते या नहीं होते अगर प्रब्ल्म दुबारा से आ रहा है तो आपको correction करना है अगर नहीं आ रहा है तो आप इससे भी use कर सकते हैं ठीक्षै उस के बाद दोस्तों यहाँ पर update के बाद यहाँ पर Auto use कर रहा तậm भी दोस्तों आपको इस तरीके का problem हो सकते है अंगर आप highlyve unos निंग कर री तब भी दोस्तों प्रावले के लिए लग है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर और यूजी का भी और रिस्टार्ट problem ही create होता है हमारे device में ठीक है और दोस्तों आपने mobile पे bad applications वगरा है उनको delete कीजिए ठीक है क्योंकि दोस्तों bad applications पे problems कई सारे आते हैं सारे साथ अगर आपके mobile पे अन्यूस application भी बहुत सारे हैं उनको भी आप delete कर दीजिए ठीक है तो इस space already full है तो आप उसको कम से कम 40% space यहां पर दीजिए ठीक है उसके बाद चेक करके देखें आपका जो issue है यहां पर हो जाना चाहिए अगर solve होता है ठीक है अगर उसके बाद भी problem आ रहा है तो आप दोस्तों आपने mobile के general management पे जाए reset के option पे क्लिक करें reset all setting पर जाके reset setting पर क्लिक कीजिए और अपना mobile pattern या फिर password पीन भर दीजिए ठीक है उसके बाद आपके सारे setting reset हो जाएगा end end recheck करके देखें अगर problem solve हो जाता है ठीक है अगर उसके management reset and then factory reset ठीक है तो factory reset में जाके दोस्तों आपको सारे के सारे phone जो है उसको ही format कर देना है उसके बाद दोस्तों देखेंगा आपका जो problem है यहाँ पर कैसे solve हो जाते है ठीक है तो इतना solution अगर आप कर लोगे तो दोस्तों आपका problem definitely solve हो जागा और दोस्तों factory reset करने के बाद आपको हाई gaming नहीं करना है अगर आप करते हैं तो वह आपको छोड़ना होगा ठीक है कुछ दिन के लिए सारे साथ मोबाइल को दोस्तों आप यहाँ पर यूस तो कर सकते लेकिन दोस्तों ज्यादा overuse आपको नहीं करना है ठीक है तो ऐसा करके दोस्तों देरे देरे जो है आपका problem भी fix हो जाएगा उसके बाद अगर आपको gaming बगरावी करना है तो अभी आप कर सकते हैं तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसने आओगा देक्स फर वाचिंग